गुड आफ्टरनून आप लोगों को कल हम लोग सिंटरमेटलोजी का इंट्रोडक्शन्स देख रहे थे आज मैं कुछ इसके परिभासा को और भी विश्त्रित अलग-अलग ओथर्स के माध्यम से भी देखना चाहूंगा और हमारे अपने होमियोपैथी में डॉक्टर हैनिमन ने सिंटम्स को क्या समझा जोने लिखा है दे चेंजे इन दे हेल्थ आफ दे बॉड़ी एन दे माइंड शरीर और मन में जो परिवर्तन आता है जो की बाहर से आप समझ सकते हो महसूस कर सकते हो अपने सेंस के द्वारा उसको और जो की पुराने अपने अवस्था से वह अंतर हो बने जो पहले की स्थिती थी जिसमें की रोगी अपने को अच्छा महसूस कर रहा था उसके बाद में जो परिवर्तन वो महसूस कर रहा है उन सारे परिवर्तनों को चाहे हुआ मन पर हो या सरीर पर हो उसको उन्होंने लक्षन माना था कि former health और जो present age है बने पहले से तुलनात्मक लक्षन को उन्होंने कहा यह तुलनात्मक है यह comparative state है इंडिकेट करता है लक्षन क्या है comparative state है जो परिवर्तित है उस अवस्था को हम लोग लक्षन करते हैं लक्षन इसे एक निश्कर सम लोग पहुचते हैं कि लक्षन जो है परिवर्तित का changed state है यानि कि परिवर्तित अवस्था है फिर डॉक्टर केंट ने भी इसे बड़ा अच्छा से कहा it is deviation from the normal state जो normal state अब रोगी हर एक रोगी का अपना अपना नॉर्मल state होता है कोई आदमी किसी अवस्था में अपने आपको comfortable महसूस करता है स्वस्थ महसूस करता है वह उसके लिए normal है तो कहा कि उसमें से जो अपने को परिवर्तित समझता तो यहां भी इनोंने परिवर्तन की बात करी ठीक है ना और हम लोगों के एक बहुत एक तथ्य है जो की बताता है कि सरीर के अंदर में क्या परिवर्तन हुआ तो दो बात हम लोग सीखे Kent के और Hennyman और Stuart Close से एक कि यह परिवर्तित दवस्था है चेंज दे स्टेट है दूसरा यह evidence है ठीक है ना evidence है और डिवे ने कहा symptoms जो है और से fields में फिक ऍाहर और समृटा दीक है बाड़ा एक क्या,' शरी के अंदर में प्यषक के लूंत यह पता रहा है कुत हिरा कुछ तो कुंछ तो अंधर में गरवरी हो रहा है तो यह हम लोग को डिमाग में बैठाने पने अलग अलग अथर नहीं से अलग अलग तरह से define करने का कोशिस किया है Dr. Robert Wright ने कहा है symptoms to the homeopathy are the language of the body expressions expressing the disharmony calling for the single similar remedy कहा कि ये language है भासा है किसका भासा है रोग का भासा है जो की दवा एक समान दवा की मांग कर रहा है ये बहुत है ये homeopathy का approach इन्होंने बताया समान लक्षन के अधार पर ये दिखलाई पड़ा लेकिन जब आप dictionary में जाईएगा तो वहाँ पर सीधा सा earth है कोल भी change जो की आप समझ perceptible perceptible का मतलब होता है जिसे आप महसूस कर सकते हैं तो आज के दुनिया में हम लोग खाली सरीर से नहीं महसूस करते हैं हम लोग technology के माध्यम से भी महसूस करते हैं हम लोग technology मतलब कि microscope है laboratory investigations है pathological investigations है उसके अधार पर भी हम लोग परिवर्तन को देखते हैं तो इन सब परिवर्तनों को आप देख सकते हो जो कि सरीर पर है और function में है मनि सरीर और उसके कारिय प्रणाली में subjective या objective फॉर में देखते हो उसको हम लोग symptoms के नाम से जान सकते हैं जब आप symptoms को इस तरह से इस dimensions को आप देख रहे हो या परिवर्तन को है या एक state है एक change को indicate कर रहा है एक state of the health को experience कर रहा है disturbance को explain कर रहा है तो यह सारे body language को express कर रहा है बिमार की आवस्ता को दवा की मांग कर रहा है इन साब बातों को देखने से हम लोग symptoms के और भी विस्तित dimensions में समझ में आता है इसलिए मैं आपको पिछले क्लास में भी मैंने बताया था कि symptoms और कस्ट को हम लोग mix up ना करें जो कि symptoms जो है तो वो एक कोई ना कोई उसके अंदर में संबंध रोग के साथ में दिखला ही पड़ना चाहिए कस्ट से संबंध का जानकारी नहीं होता है यह symptoms को हम लोग जो समझने का प्रयास करते हैं इसके लिए तीन भासा का हम लोग इस्तमाल करते हैं एक कहते हैं साइन साइन का मतलब क्या होता है यह एक जो कि दिखलाई पड़ता है फिजिक के फिजिशियंस को या एटेंडेंट को जो दिखलाई पड़ता है यह objective है यानि कि दूसरे लोग हो सकता है कि साइन को रोगी अपने आप महसूस ना कर रहा हो लेकिन दूसरे लोग भी उसको देखते हैं लेकि खुद रोगी नहीं महसूस कर रहा है दूसरे लोग भी देख रहा है तो उसको हम लोग साइन के कैटोगरी में रखते हैं साइन मतलब कि उसका एक जैसे साइन बोड हुआ करता है लो तो उसी तरह से यह sign जो होते हैं, so sign mode होता है, मनें कि रोगी के उपर में कोई दाग है, अगर कोई ऐसे जगह पर दाग है जिसको कि वह देख नहीं पा रहा है, तो उसको क्या कहेंगे, वह sign है, वह objective symptoms है, तो यह एक तरह है, दूसरा है कि एक है, हम लोग इसके symptoms को तो patient अपने आप महसूस करता है, और तिसरा सब दोता है syndrome, syndrome, एक ऐसा group of symptoms है, जिससे कि हम लोग एक कस्ट को और रोग होने के कारण को समझने का प्रियास करते हैं, यानि कि कोई इसका निश्चित definition नहीं हो पाया है, उसको हम लोग syndrome कहते हैं, जो suggest करता है, यह suggest करता है, ज अपने से HIV, यह भी syndrome है, अब हम लोग पहले syndrome था, हम लोग जान गए हैं कि एक virus के कारण होता है, कोरोना, हम लोग अब जान गए हैं कि virus के कारण है, लेकिन जब तक नहीं जाने थे, तब तक हम लोग इसको अलग-अलग धंग से हम लोग इसको इसकी व्याक्षा कर रहे थे तो एक है कि known symptoms और unknown symptoms, known symptoms उसको कहेंगे जो कि जिसके कारण को भी आप जान रहे हो, क्यों हो रहा ये भी जान रहे हो, और कुछ है कारण नहीं जान रहे हो, तो कारण और उसके reflections में कोई तालमिल नहीं बैठा पा रहे हो, उसको हम लोग syndrome के नाम से जानते हैं, तो हम लोग तीन सब्द को हम लोगों ने आज देखा, sign, symptoms and syndrome, तो चैतरों ये बढ़ा, आप लोग का स्पस्ट होने का बहुत ही जरूरी है, अब हम लोग आते हैं, इसको classification की ओर में, classification, और मैं इसका चरण बद करूँगा, डॉक्टर हैनिमेन ने इसे कैसे classify किया, हैनिमेन ने एफाई नमबर 153 में कहा characteristic symptoms की बात करी है, characteristic symptoms का, उन्होंने कहा कि वैसा लक्षेंज जो की चरित्र को indicate करें, हना ये हैनिमेन का classification से है, आपको एफाई नमबर 153 में, फिर वही पर उन्होंने कहा है general and undefined symptoms, एक characteristic symptoms जो की defined है, लेकिन उन्होंने कहा है general symptoms भी यहता है, undefined symptoms भी होता है, undefined मतलब उसका आप अता-पता नहीं, उसको आप समझ नहीं पा रहे हो, ऐसा भी हो, वेग होता है, हना, तो उसको 153 में वहां भी बताया, उसके बाद में, 93 फ़ल में उन्होंने lesser accessory symptoms का, बन्होंने, accessory मतलब सहय, सहयोगी, हना, तो कम सहयोगी, और एक होता है, मुख्य सहयो symptoms, और एक lesser का, और जो बड़े हुए, जादे हुए, उसको 181 में उन्होंने का, accessory symptoms, मनि मुख्य लोग के साथ में, जो है, वो उसके साथ में आये हुए, उसको उन्होंने accessory symptoms का, इसके अलावे, उन्होंने accidental symptoms का भी जिक्र किया है, accidental मतलब अच्छानक हो गया, और जिसके Determinate symptoms, Determinate symptoms मतलब की, जो कि आप निश्चिता की ओर ले जाता हो, हाना, तो हैनिमन साथ, आपको, जब अपनी और गिनन में इसका व्याक्षा कर रहे थे, तो हैनिमन ने symptoms के लिए अलग-अलग सब्दों का इस्तमाल किया है, characteristic symptoms का इस्तमाल किया है, general and undefined symptoms का इस्तमाल किया ह है, necessity symptoms का इस्तमाल किया है, accidental symptoms को इस्तमाल किया है, और determinative symptoms को भी इस्तमाल किया है, अब आएए, हम लोग डॉक्टर केंट की ओर आते हैं, केंट ने बड़ा एसपस्ट रूप से कहा, चुकि केंट का एक language है, वो बहुत ही wide dimension है, हम लोग बाद में केंट बड़ा और आएंग काया कि मनुस्ते के general level पर, मनुस्ते के general level पर तो उसको general symptoms कहा, और उसके अंग पर उसको उन्होंने particular symptoms कहा, और कुछ common symptoms कहा, जो की रोग के साथ में आते ही हैं, और उसके कभी, वो undefined होते हैं, और common symptoms, जोक्टर केंट के मुताबिक, बहुत सारे उसके element जो होते हैं, माले उ complete रही होते हैं, तो केंट ने general plane पर, body के plane पर, तीन भागों में लक्षनों को बाटा, general symptoms, particular symptoms and common symptoms, मैं इस अभी के विशाय में अलग से फिर आपको विशेश रूप से आऊंगा, और इस डॉप्टर स्टूर्ट क्लोज ने कहा, subjective symptoms, subjective symptoms मतलब कि जो रोगी अपने आपको महसू पिर की नोट symptoms की बात करीएं, की नोट symptoms क्या होता है, जो कि एक ऐसा, की मतलब चावी, की का मतलब होता है, चावी, ऐसा लक्षन जिसके माध्यम से आप बहुत सारी बातों को जान सके, आप बहुत सारी बातों को जान सके, एक लक्षन के माध्यम से आप बहुत जो कई अक किसे हमें hints दे दे, आपको इसारा कर दे, उसको हम लोग keynote symptoms कहते हैं। फिर stewards close ने एक negative general कहा, कहा कि कोई-कोई बीमारी ऐसा भी होता है जहां कि उस symptoms को होना चाहिए लेकिन नहीं है। होना चाहिए लेकिन नहीं है, जैसे आपका temperature जब fever बढ़ता है, तो fever बढ़ता है तो thermometer में आपके temperature डिखलाई परते हैं। लेकिन पूरा बड़ी ठंडा है, जहां गरम होना चाहिए वहाँ बड़ी ठंडा है, तो यह ठंडा बड़ी जो हो गया, तो आपको negative general है, यानि कि जहां पर जो बाते होनी चाहिए, वह नहीं हो रहा है, उसको उन्होंने negative general के रूप में रखा। तो यह डॉक्टर स्टूर्ट क्लोज का definition हो गया, फिर डॉक्टर रॉबर्ट ने भी इसे अलग-अलग धंग से कहा है, चीफ कंप्लेंट्स, यानि कि जो मुख्य है, जिसके लिए रोगी ले करके आपके पास में आता है, उसको हम लोग चीफ से कंप्लेंट कहते हैं, या लीदिंग सिंटम्स कहते हैं, हाना, सास फुलने के लिए आ रहा है, लेकिन जब आया तो उसके सास में, जब आपने पुछ सास किया, तो और भी बातें मालुम हुआ, तो उसको उन्होंने कहा, और एक सिंटम्स होता है, इस चीफ सिंटम्स के साथ साथ जुड़ा हुआ होत लक्षन जो कि डाइगनोज किया जा सकता है, जिसके माधियल से आप रोग को डाइगनोज कर सकते हैं, बने कि रोग को निदान कर सकते हैं, रोग को जान सकते हैं, उसको डाइगनोस्टिक सिंटम्स कहते हैं, और फिर उन्होंने कहा, रोबर्ट ने सिंटम्स ओफ लोकेशन अस्थानिया, कोई लक्षन अस्थानिया हो तो वही पर हो गाई, दूसरे जहाए पर नहीं होगा, जैसे गाउट है, गाउट कहा होगा? तो हम इसा जोड में होता है, है ना? तो हम गाउट उसका संग्या दे दिये, उसको कहाँ शिम्टम्स अफ लोकेशन, एक होता है कॉंट Contradictory Symptoms यानि Contradictory मतल्ब विरोधाभास, दोनों का तालमेल नहीं है, उसको णते है Contradictory Symptoms, कैसे? Contradictory का मतब जिसको विरोध करने वाला हो हाना प्यास गर्मी बहुत लग रही है प्यास नहीं लग रही है गर्मी बहुत लग रही है लेकिन प्यास नहीं लग रही है गर्मी लग रही है तो प्यास भी बढ़नी चाहिए ना पानी सरी से सुख रहा तो पानी भी लगनी तो यह contradictory हो गया फिर उन्होंने कहा यह दो लक्षन नहीं है यह alternating state है हना रोग का alternating state है तो यह डॉक्टर रोबर्ट का ब्राजचा उन्होंने आपके सामने में लक्षनों का classify किया है डॉक्टर गार्थ बोरिक भी आपको symptoms का बोरिक जिसका बोरिक के मेट्रे मेडिका आप लोग देखते हैं उसमें उन्होंने basic and determinative symptoms का determinative मतलब की जिससे की आप निश्चित रूप से दवा के पास में पहुंच सकते हैं हाना और दुसरा उन्होंने का clinical symptoms clinical symptoms जो की clinic में observe किया कर रहे हैं आप हाना रोगी उसको हो सकता है कि नहीं बताए लेकिन वह clinic में आप और observe कर सकते हैं और उन्होंने एक और सब्द कहा curative symptoms, curative symptoms मतलब जो ठीक हो सकता है कुछ symptoms ठीक हो सकते हैं कुछ symptoms नहीं ठीक हो सकते हैं हाना तो वह clinical state है जैसे की आपके constipations हैं तो constipations को आप ठीक नहीं कर सकते हो क्यों क्योंकि वह maintaining factor से हैं तो उसको उन्होंने कहा कि ये clinical symptoms है जो की आता जाता रहता है आता जाता रहता है ये curative नहीं होता है हाना तिस तरह से बहुत सारे लक्षन होते हैं जो की cure हो सकते हैं जो की लक्षन नहीं cure हो सकते हैं अब आजाए हम लोग Elizabeth Wright Hubbard का classification पर इन्होंने कहा common symptoms common symptoms कहने का मतलब common symptoms मतलब कि जो की जिससे की आप ज़्यादा परिशान नहीं होते हो वो होता है और आता है जिसे सर्दी है तो नाख से पानी आई रहा है खांसी हो रही है बुखार है तो restlessness है ये बुखार में restlessness common हो गया लेकिन अगर restlessness नहीं है तो वह uncommon हो जाता है फिर इन्होंने mental symptoms की बात करी एलेजबित राइक ने mental symptoms की बात करी mental symptoms वैसा लक्षन है जो की रोगी अपने मन में जो महसूस करता है उसको mental symptoms कहा फिर general symptoms की बात करी यानि कि सरीर पर विस्तार लोग से उज़र देखता है objective symptoms को हम लोगों ने चर्चा किया एलेजबित राइक ने इसको दो राया है और आता है pathological generals, pathological generals, pathological general कहने का मतलब होता है जो लक्षन precipitate कर गया हो यानि कि उसका एक pathology, वो final disease के form में चला रहा है, वो स्थाई हो गया है, परिवर्टित हो गया, उसको उन्होंने कहा pathological symptoms और फिर उन्होंने particular symptoms की बात करी, particular symptoms का मतलब होता है वैसा लक्षन जो कि एक particular स्थान पर हो, हाना, एक विशेश स्थान पर हो, विशेश situations में हो, उसको उन्होंने particular symptoms का और इन्होंने एक और symptoms का जिखर किया है जिसको की eliminative symptoms, यानि कि एक लक्षन या दो लक्षन ऐसे होते हैं, जो कि सारे चीज को हटा दे सकते हैं, और इनको लेने क बाद में आप अन्य लक्षनों को लेने की आओ सकता नहीं पड़ेगी, इनको लेने के बाद में लक्षनों को लेने की आओ सकता नहीं पड़ेगी, इस लक्षन में जो बाते समाहित है, वह पेसेंट पर लागू होता है, और जो समाहित नहीं है, वह पेसेंट पर लागू नहीं होता है ठीक है ना तो यह आपका बहुत इंपोर्टेंट बात है अम common symptoms को डॉक्टर हैनिमन ने कहा common symptoms भी होते हैं दो तरह के होंगे pathogenetic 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 or pathogenetic pathogenetic का मतलब pathogenetic का मतलब बता है symptoms that are common to a medicines एक दवा को कई एक दवा में पाया जाएगा हाना common to a headache है तो कही एक दवा में इसको pathogenic symptoms कहते हैं they form the bulk of the drugs pathogenesis कही एक दवा हाना आप डिपर्टरी में जाएगा तो एक एक लक्षन के में 50-50-100-100 दवाईया जिक्री किया हुआ है तो यह pathogenic symptoms हो गया they form the bulk of the drugs pathogenesis और यह दवा को चूनने में आपको कोई मदद नहीं करता है दवा को isolate करने में आपको कोई मदद नहीं करता है और लेकिन यह important इसलिए होता है यह body के harmony को आपको यह indicate करता है ठीक है न तो यह pathogenic pathogenic करते हैं यह common to the disease state होता है pathogenic disease state में ही वह खाली पाय जाएगा ठीक है न उसको इसको अखरता है और इसका relation जो होता है related disease में ही पाय जाता है और यह हम लोगों को रोग को differentiate करने में मदद करता है रोग को differentiate करने में मदद करता है तो यह हम लोग के लिए important में over outline आपको मैं बता रहा हूँ इसकी जानकारी दे रहा हूँ फिर आता है uncommon symptoms uncommon symptoms का मतलब होता है वैसा लक्षन जो की uncommon हो और यह बहुत जगा पर नहीं पाया जाता है है ना बहुत जगा पर नहीं पाया जाता है और जो जिस स्थिती में जो होना जिस नेगेटिव जेनरल टाइप का होता है तो यह है इसका peculiar in nature और character peculiarity जो है तो बिचित्र अपने आप में बिचित्र होना उसको हम लोग कहते है peculiarity और इसके बहुत ही कम रोगियों में पाय जाता है और इसके similarity बहुत कम होती है इसको हम लोग generally rare symptoms भी कहते हैं और uncommon symptoms जो है तो हमको खाली mathematic understanding को develop करने में मदद करता है ठीक है ना तो यह आपका classification का यह तरीका हुआ और फिर बॉनिकी सिर्फ ने symptoms को साथ जगह देखने की बात करी साथ जगह देखने का एक कहा quiz का मतलब personality पर, individuality पर QB, QB का मतलब disease के nature पर, problem पर UB, UB का मतलब हुआ seat of the disease पर, रोग कहां पर है उसके अरहाँ पर QB, QB, Auxilus, इसको कहा associated symptoms मनले इसके साथ साथ आने वाला QUR, CUR, CUR, इसको कहा cause of the disease यानि की रोग के कारण को छथा कहा उन्हेंने QMEDO, QMEDO मतलब modifying factor, modality, जो general modalities है उसको उन्होंने कुमेडो कहा और उन्होंने फिर आलत में कहा कुनेंडो कुनेंडो का मतलब होता है ताइन मॉडलेटी तो यह उन्होंने seven area बताया जो की लक्षन को characteristics कह सकते हैं और इस सातों अगर present हो गया तो उसको हम लोग peculiar भी बोल सकते हैं, uncommon भी बोल सकते हैं, ठीक है न poultry है, वह mental general और physical general और particular तीन भाग में बता हुआ है, हना mental general, physical general और particular general में, यानि कि mental general मानसी general, physical general शरीर पर पाया जाने वाला और particular symptoms किसी खास शरीर पर पाया जाने वाले लक्षन को उन्हेंने particular symptoms का, तो इस तरह से हम लोगों ने symptoms का जो classification किया है, वह काफी जो महत्वपूर्ण है, और इस symptomatology के परिपेक्ष में काफी काम होता रहा है, और इस विस्तार को हम लोग देखेंगे, और अगले class में हम लोग यह भी देखने का कोशिस करेंगे, यह लक्षन जो है, तो अलग-अलग कैसे, किसका क्या importance है, हना, किस क्रम में आपको डॉक्टर बोगर का pathological general की बात करना चाहूंगा, डॉक्टर बोगर ने pathological general की बात कही, pathological general का मतलब क्या होता है, वैसा pathology को generalized हो गया, हना, पूरे सरीर से जिसका सम्मंद हो गया, उस तरह को pathology को pathological general का, और जो खास अंग में हुआ, उसको उनने pathological particular सब्द का किसी ने भी ने इस्तिमाल किया है, लेकिन हम लोग ऐसा मान सकते हैं, कि वह pathological particular है, तो pathological general, ये एक डॉक्टर बोगर का बहुत बड़ा महत्व है, जिन्होंने pathological inclusion reportory में किया, बोगर ने pathological inclusion reportory में नहीं किया था, लेकिन बोगर ने इसको pathological inclusion किया, और बोगर का एक और contributions बहुत अच्छा है, जिसको की कहते है, fever totality, हाणा, fever totality का मतलब, लक्षन बुखार के समय में, जोर के समय में, लक्षनों की totality अलग होती है, और उसमें खास बाते होती है, क्योंकि fever एक type of inflammatory states है, तो उसमोंने fever totality की बात करी, और वो एक महत्वपूर् states बना, जो की आपका disease को classify करने के लिए काम में आता है, ठीक है न, तो इस तरह से हम लोग जब देखेंगे, तो आपके लक्षनों का जो और अलग-अलग situations में इसे देखने का प्रयास कीजिएगा, तो यह आपको अलग-अलग विस्तार से इसका जानकारी होता चला जाएग ठीक है न, और आवी कुल बिला करके आप देखिएगा, तो आज के समय में हम लोगों के पास में करीब-करीब, सो तरह के लक्षन आपके classification है, मैं एक-एक करके चर्चा करूंगा, इसलिए मैं इसको समय ले लूँगा, और कई एक सीरीज में इस लेक्षर को complete करने का course करूं का कठिन काम नहीं होगा, दवा का चुनाव करना आपके लिए आसान हो जाएगा अगर लक्षन को समझने का, इसलिए यह हमारा anatomy है, हमारा physiology है, होमेपेथी का, लक्षन ही, यही जी के माध्यम से हम लोग रोगी के पास में पहुचते हैं और रोगी की जानकारी हम लोगों क को मिलती है, तो छात्रों, आज के लेक्षर को मैं यहां पर ही इतने ही topics को काहर करना चाहूंगा, उसके बाद में मैं अगले lectures में कुछ symptoms के glossaries पर जाऊंगा, जहां की आपको आते हैं और कुछ और करूंगा, उसके बाद मैं फिर और details में classification पर जाने का courses करूंगा, तो आज के lecture को हम लोग आपको, इसी पर हम लोग को complete करना चाहूंगा, एक बात का हमेशा दिमाग में रखियेगा, हमेशा दिमाग में रखियेगा, clarity of the understanding की लक्षन है, जिस लक्षन से आपका दिमाग में कोई indications नहीं आ जाए, बात नहीं समझ में आ जाए, वह लक्षन नहीं है, ठ था, वह लक्षन नहीं होकर के कस्ठ है, हना वेग है, वेग बातों पर इलाज नहीं होता है, इलाज करने के लिए आपको एक बहुत ही विस्तृत जानकारी चाहिए, विस्तृत होना चाहिए, clarity चाहिए, क्योंकि डॉक्टर हनिमें ने perceived की बात की, perceived मतलब जो आप समझ जात हो, totality वही है, जो की perceived हो जाता है, जो आप समझ जाते हो, और आप समझ जाते हो, तो समझ के अधार पर आप मिट्रिया मेडिका में, रिपोर्टरी के माध्यम से जाकर के आप दवा का चुनाओ कर सकते हो, यह हम लोगों के लिए एक बहुत important message है, डॉक्टर हनिमें का, और जितने सारे इस पर अध्यन हुए हैं, शिम्टम्स पर, सभी का approach जो है, वह रहा है, investigations and diagnosis, वह क्या रहा, investigations and diagnosis, इसके लिए आपको लक्षन को देखने के लिए, आपको अपने साथ, सभी sense को खोल के रखना पड़ेगा, open रखना पड़ेगा, अपने आँखों से देखना होग अपने तीसरे नित्र से भी देखना होगा, तब ही जाकर कि आप लक्षन को complete कर सकते हैं, अगर खाली आँख, खाली सुनने की बात करेंगे, खाली देखने की बात करेंखा कि डॉक्टर हैनिमन ने छटे 5 में कहा, कि पेशेंट को जानने का हमारे पास में तीन ही स्रोथ है, 6 से 5 में उन्होंने कहा, तीनी स्रोथ है, एक जो पेशेंट स्वैम बताता है, जो अपने अंतरात्मा की बात करता है, वह लक्षन बहुत सबसे primary है, उसके बाद में observations of the physician, जो रोगी आप खुद देखते हो, और तीसरा उन्होंने कहा attendance, आपके क्लिनिक में पैठा है, तभी आप रोगी को देख रहे हो, लेकिन बहुत सा लक्षन ऐसा है, जो कि आपके रोगी के साथ में रहने वाले उसके अभीभावक हैं, उसके साथ साथी हैं, वो लोग उसको observe करते हैं, तो यह तीनों का जो स्वरूप बनता है, तीनों मिल करके, जो बात बनेगा, वह clarity for the selection of the medicine, दवा को चुनाव करने के लिए लक्षन ही एक ऐसा अधार है, जिसके माध्यम से आप दवा का, आप रोगी को पहचान सकते हैं, रोगी का, यानि कि लक्षन एक bridge का का काम करता है, एक सेतु का का काम करता है, जो कि रोगी और दवा के बीच में, और उस bridge को बनाने वाले कौन होते हैं, आप physicians हैं, तो आपकी समझ और आपकी समझ बहुत important है, ठीक है न, आपकी बात बहुत पूर्ण है, क्योंकि आप दोनों तरफ देख रहे हो, रोगी की तरफ भी देख रहे हो, और दवा का, और दवा का विशेश जानकारी तो आपको होता ही है, ठीक है एक known है, और रोगी unknown है, तो एक unknown चीज का, unknown मतलब कि वो इसको आपने देखा नहीं है पहले, उसको समझने का कोशिश करते हो, और दवा तो आपने पढ़ा है, तो दवा के पहले से पहले से परिचय है, और रोगी से पहले से परिचय नहीं है, ठीक है न, रोगी से जब पह उसको आप फिर एक दवा का पोट्रेट बनाते हो एक तस्वीर बनाते हो और उस तस्वीर के अधार पर हम लोग रोगी के पास में जाते हैं और उस सारी मेट्रिया मेडिका में जाते हैं रिपर्टरी के माध्यम से और हम लोग दवा का चुनाव करते हैं तो यह प्रक्रिया म में सारी प्रेक्रिया में जो सिंटम्स का जो स्थान होता है साइन का स्थान होता है और सिंड्रोम का स्थान होता है मैं सिंड्रोम की बात इस ये कहता हूं कि हम लोग के एक मनुस्य होने के नाते बहुत सारी छेत्र है जो कि कभी भी हम लोग नहीं जान पाते हैं अपने लाइ तो यह चीज को हम लोगों को दिमाग में रखना है और मैं आज का लेक्चर को इसी पर समाप्त करता हूँ और अगले लेक्चर में मैं फिर डिटेल्स और क्लासिफिकेशन में चलूँगा तो धन्यवाद